कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी है। इस जानलेवा वायरस के चलते दुनिया थम सी गई है। लोग घरों में रहने को मजबूर हो गए हैं। दुनिया भर की करीब दो दशमलव छः अरब की आबादी लॉकडाउन में रहने को मजबूर हो गई है। वहीं कोरोना से हुई मौतों की बात करें तो पूरी दुनिया में चौदह हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है। इसी हालत को देखते हुए केंद्रीय विद्यालय संगठन ने बड़ा फैसला लिया है। इस फैसले के अनुसार केंद्रीय विद्यालय में पढ़ने वाले कक्षा एक से आठ तक के छात्र, जिन्हें अंतिम परिणाम में ई ग्रेड मिला है, उन्हें बिना किसी परीक्षा के अगली कक्षा में पदोन्नत किया जाएगा, भले ही वो वार्षिक परीक्षा में उपस्थित हुए हैं। इस बार केंद्रीय विद्यालय ने ये व्यवस्था भी की है कि कक्षा एक से आठ का परिणाम माता-पिता या अभिभावकों को व्हाट्सएप, एसएमएस, ईमेल आदि के माध्यम से दिया जाएगा। कक्षा एक और दो के छात्रों को मंथली अचीवमेंट टेस्ट में उनके परफॉर्मेंस को देखकर अगली कक्षा में पदोन्नत किया जा सकता है। वहीं कक्षा तीन से आठ के छात्रों को उन विषयों में वेटेज द्वारा पदोन्नत किया जा सकता है जिसमें वो सत्र समाप्त होने वाली परीक्षाओं में उपस्थित नहीं हो सकते थे। बता दें कि कोरोना वायरस के चलते सभी परीक्षाओं को निरस्त कर दिया गया है, इसलिए केवीएस ने एक कदम उठाए हैं। वैसे तो कई बोर्डों ने परिणाम स्थगित कर दिए हैं, कई बोर्ड के लिए परीक्षाएं भी स्थगित हो गई हैं। वहीं बिहार बोर्ड परिणाम घोषित करने वाला पहला बोर्ड बन गया है, क्योंकि उसने कक्षा बारहवीं का परिणाम घोषित किया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.